हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, CBSE बोर्ड ने दोस्तों फाइनली आप लोग के लिए एक नहीं दोस्तों दो बहुत ही बड़ी गुड न्यूज दे दी है। अगर आप लोग टेन एंड ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हैं तो आज की इस वीडियो को आखिर तक आपको देखना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में दोस्तों दो बहुत ही बड़ी अच्छी खबर आपको मिल रही होगी। जैसे कि आपने जो है वीडियो के थंबनेल में ही देख लिया होगा, इस बार दोस्तों किसी भी बच्चों के दोस्तों मार्क्स कम नहीं आने वाले हैं और कोई भी बच्चा दोस्तों यहाँ पे जो है फेल जैसी जो यहाँ पे जो शब्द था ना, ये चीजें जो है आपके साथ नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर मार्क्स जो है मिनिमम मार्क्स जो है आपके स्कूलों को देना पड़ेगा। इसको लेकर दोस्तों यहाँ पे कोर्ट का एक ऑर्डर भी है, तो पूरी कंप्लीट बात करेंगे। एक अच्छी खबर है उन बच्चों के लिए जिनको अभी से ही डर लग रहा है कि मेरे स्कूल वाले मुझे कम नंबर दे सकते हैं। तो स्कूलों को लेकर दोस्तों यहाँ पे एक ऑर्डर आया है जिसमें साफ साफ उन्हें कहा गया है कि उन्हें कम नंबर नहीं देना है। अब कितना आपको दिया जाएगा, मिनिमम कितना मिलना होगा, इस पे पूरा कंप्लीट बात करेंगे। लेकिन उससे पहले प्यारे स्टूडेंट्स इस वीडियो की हम शुरुआत करेंगे डेट शीट को लेकर। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि CBSE बोर्ड को लेकर जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो होते हैं, इसी तरीके से जो अपडेट्स होते हैं, सबसे पहले आपको इसी चैनल पे देखने को मिलता है। ये वाला वीडियो मैंने मैथ को लेकर बनाया है और ये वाला वीडियो जो है मैंने साइंस को लेकर बनाया है। दोनों ही वीडियो जाके देख लेना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो आपके बोर्ड एग्जाम होने वाले हैं मार्च के महीने में आपका आपका साइंस का पेपर पड़ेगा और मार्च में ही जो है आपके मैथ के भी पेपर होंगे। तो ये दोनों सब्जेक्ट के एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आपके हर बार जो है रिपीट होता है, जो मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन है कि ये आएगा ही आएगा, तो जो हाईली रिपीटेड क्वेश्चन है वो मैंने जो है इस वीडियो में बात किया है। तो ये वीडियो जाकर जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपको मेरे चैनल पे जाके मिल रहा होगा और इसी तरीके से और भी अच्छी अच्छी वीडियोस मेरे चैनल पे आपको देखने को मिलने वाला है। फटाफट डेट शीट को लेकर बात करें। डेट शीट को लेकर आप लोग लंबे टाइम से वेट कर रहे हैं, आखिर वो कौन सा रीजन है जो हमारे डेट शीट को रोक के रखा हुआ है। फाइनली दोस्तों यहां पर जो है बोर्ड ने क्लियर कर दिया है कि डेट शीट पे कोई इंतजार नहीं है, डेट शीट पे कोई वेट नहीं है। CBSE बोर्ड ने जो डेट बताई थी, जो टाइम बताया था, बस उसका वेट कर रही है CBSE बोर्ड। जैसे ही वो टाइम हो जाएगा, जैसे ही वो डेट हो जाएगा, आपका डेट शीट आपको मिल रहा होगा। आईसीएसई बोर्ड हो या देश भर की जितनी भी स्टेट बोर्ड हो, सबने डेट शीट को जारी करना शुरू कर चुका है और बोर्ड भी जो है CBSE बोर्ड भी उसी लाइन में है। आपको पता होगा सबसे पहले आईसीएसई बोर्ड जैसे जो देश भर की जो तमाम बोर्ड है आप लोग देख लीजिए, आईसीएसई बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, जैसे तमाम जो स्टेट्स बोर्ड हैं वो डेट शीट को जारी करना शुरू कर चुके हैं और इसी के कतार में CBSE बोर्ड भी जारी करती है। इनके बाद तब इन्होंने जारी कर दिया है, तब अगली बारी डेट शीट को लेकर अब यहाँ पे CBSE बोर्ड का है। तो CBSE बोर्ड ऐसा नहीं कि डेट शीट लेट कर रही है, CBSE बोर्ड का जो डिसाइड था वो मिड दिसंबर के करीब आपका डेट शीट आने का था, तो मिड दिसंबर हम यहाँ पे पहुंच रहे हैं, मिड दिसंबर के करीब ऑलमोस्ट हम आ चुके हैं। तो जैसे ही मिड दिसंबर हो रहा होगा आपको डेट शीट आपके हाथों में मिल रहा होगा, टेन को भी और साथ ही साथ as well as class twelve को भी। डेट शीट को लेकर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी अच्छी खबर निकल के सामने आ रही है जो आपको जानना चाहिए। CBSE बोर्ड का जो एग्जाम शुरू हो रहा है पंद्रह फरवरी से क्लास ट्वेल्व का शुरू हो रहा है और क्लास टेन का जो एग्जाम हो रहा होगा आपके इक्कीस फरवरी से शुरू हो रहे होंगे। क्लास टेन के बच्चे जानना चाह रहे थे बार बार कि हमारा भी एग्जाम पंद्रह फरवरी से शुरू हो जाएगा, तो आपके एग्जाम पंद्रह फरवरी से नहीं, आपका जो पहला एग्जाम जो पड़ रहा होगा इक्कीस फरवरी को पड़ रहा होगा। तो इक्कीस फरवरी वो डेट होगा जिस दिन क्लास टेन के बच्चों का एग्जाम का पहला दिन होगा, बोर्ड एग्जाम का पहला दिन होगा, और क्लास ट्वेल्व का पंद्रह फरवरी से ही स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीजें जो है आपका यहाँ पे क्लियर हो गया, और ये आप में से काफी सारे बच्चों को ये जानना भी था, तो ये चीजें आपका क्लियर हो गया। अब दोस्तों बढ़ते हैं दूसरी और सबसे बड़ी अच्छी खबर पे, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और जिसको लेकर आपने इस वीडियो पे क्लिक भी किया था। सीबीएसई बोर्ड के दोस्तों हर साल ऐसा कई बार होता है, हर साल ऐसा होता है। आप में से एक बार कमेंट करके बताइएगा कितने सारे आप में से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको ऐसा लगता है कि मेरे स्कूल वाले मुझे बहुत ही कम नंबर देने वाले हैं, चाहे वो मैथ के टीचर हो, साइंस के हो, फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री के टीचर हो, एस एस टी के टीचर हो, हिंदी के टीचर हो या इंग्लिश के टीचर हो या सोन कोई भी सब्जेक्ट के टीचर हो, वो मुझे बहुत ही कम नंबर देने वाले हैं क्योंकि उनके सामने मेरा परफॉर्मेंस खराब है, उन टीचर्स के नज़र में मैं ठीक नहीं हूं। मुझे पक्का यकीन है कि मुझे वो जैसा बोल रहे हैं कि फेल कर देंगे, वो पक्का फेल कर देंगे। मुझे जो है स्कूल पे बहुत ही ज़्यादा डाउट है कि मुझे पूरे नंबर स्कूल दे रही होगी, क्योंकि मेरा परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा अप टू डेट नहीं है, अप टू मार्क मेरा परफॉर्मेंस नहीं है, क्योंकि मैं टॉपर में आता नहीं हूं। तो ऐसे जितने भी सवाल हैं जो आपके मन में उठ रहा है कि आपके स्कूल वाले आपके नंबर कम देने वाले हैं या आपका नंबर स्कूल वाले कम कर देंगे, ये चीजें दोस्तों अब आपके साथ नहीं हो पाएगी। दो हज़ार चौबीस के बोर्ड एग्जाम में ये नहीं हो पाएगी। यानी कि दोस्तों फाइनली जो है यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो हाईकोर्ट ने दोस्तों सीबीएसई बोर्ड के स्कूल को लेकर दोस्तों यहाँ पे एक नोटिस जारी किया, जिसमें दोस्तों जो यहाँ पे जो है नोटिस क्यों आया, इस स्कूल ने क्या किया कि काफी सारे बच्चों के जो है मार्क्स जो है वो जीरो दे दिया। जैसे कि आपको पता होगा टीचर्स के पास आपके बीस नंबर हैं, टीचर्स आपको अक्सर कहते रहते होंगे कि मैं आपको फेल कर दूंगा, फेल कर दूंगा, आपको तीन नंबर दे दूंगा, चार नंबर दे दूंगा, या फिर जो पासिंग नंबर है, जैसे कि बीस में से जो पासिंग नंबर है आपका कितना है, बीस में से जो आपका पासिंग नंबर है वो आपका छह नंबर है, तो छह से आपको कम दे दूंगा, आपको पांच दे दूंगा, चार दे दूंगा। तो इन्हीं स्कूल ने दोस्तों क्या किया, बच्चों को जीरो जीरो दे दिया, जिसके कारण दोस्तों बच्चों ने जब हाई कोर्ट में यहाँ पे पहुंचे तो उसके बाद दोस्तों बच्चों के फेवर में फैसला आया और साथ ही साथ हाई कोर्ट ने यहाँ पे सीबीएसई बोर्ड के स्कूल को डायरेक्ट किया, ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए किसी बच्चों को जीरो नंबर मिले या किसी बच्चों को यहाँ पे पूरा मिनिमम मिले। यानी कि आपको भी पता होगा कोई बच्चा कितना भी पढ़ने में वीक हो वो जीरो डिजर्व तो नहीं करता है, उसको जीरो नंबर तो नहीं मिलना चाहिए। तो हाई कोर्ट ने कहा कि हर एक बच्चों का अच्छी तरीके से मूल्यांकन किया जाए और उसको नंबर उसके अकॉर्डिंग दिया जाए, ना कि उसको बच्चों को जो है जीरो नंबर या एक दो नंबर दे दिया जाए। इंटर असेसमेंट को लेकर आपको डरना नहीं चाहिए, आपको बोर्ड एग्जाम को लेकर तैयारी करनी है। और जो एक दो स्कूल आपको फेल भी कर रहे थे अब वो भी स्कूल नहीं फेल करेंगे, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में दोस्तों ये ऑर्डर है कि कोई भी स्कूल वाले इंटरनल असेसमेंट में आपको फेल नहीं कर सकते हैं। तो टीचर्स के मार्क्स को लेकर आपको डरना नहीं है कि टीचर्स मुझे फेल कर देंगे, आपको अपना परफॉर्मेंस जो है बोर्ड में बेस्ट रखना है।
बोर्ड में आपका बेस्ट होगा then दोस्तों आप इजीली पास हो रहे होंगे, टीचर्स के बस से जो है आप कभी भी फेल नहीं होंगे। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। तो एक अच्छी खबर ये है कि आपको बस अपना बेस्ट देना है, पास आप होंगे। अब टीचर्स आपको फेल नहीं कर पाएंगे। टीचर्स के हाथ में दोस्तों ये राइट नहीं है कि आपको पास कराएं या फिर आपको फेल कराएं। तो दोस्तों पूरी तरीके से दोस्तों जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पूरी तरीके से जो पास एंड फेल डिसाइड करेगा वो आपका पेन करेगा और आप करेंगे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक अच्छी खबर है आपके लिए कि टीचर्स आपको अब फेल नहीं करा पाएंगे क्योंकि यहाँ पे कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है। प्यारे स्टूडेंट्स, कैसा लगा आपको आज का वीडियो नीचे कमेंट करके बताइएगा। और आपका मैथ का जो पार्ट टू वीडियो है, ये पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू वीडियो मेरे चैनल पे जल्दी आ रहा है, तो पार्ट टू वीडियो का वेट करिएगा। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस का सीरीज मैं चला रहा हूं आपके लिए, तो ये सारी वीडियो जाके आपको देखना है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि इसी तरीके से प्यारे स्टूडेंट्स आगे भी आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मैं देने वाला हूं। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।